सदा कितना एहम और कितना जरूरी लख है नहीं यह आवाज ही तो है जिसमें सदियों से अंगिनत सदियों से सिंदगियों को बहतर बनाया है इंसानी हुकूप की हिफाज़त की है आवाज चाहें किर वो खामोशी की आवाज हो या फिर हंगामी की महबब की आवाज हो या फिर बगावद की आवाज होनी चाहिए हर एक की आवाज होनी चाहिए उन तमाम आवाजों में एक आवाज जॉन एलिया जिसके लिए आज हम और आप बड़ी महबबत और शक्कत से महफिल सजाए बैदे हैं क्यों तो उनके बादे में ये बात मशभूर है कि अगर उदासी की और दर्द की या घम की कोई आवाज होती तो उसका नाम जॉन एरिया होता मगर हकीकतन जब हो मजदूरों की आवाज हुए तो यकीन जानिये तमाम जालिमों और सियासदानों के पर खच्चे उड़ा दिये उनकी आवाज में से दो आवाजें आज मैं आपके सामने पढ़ने की कोशिश कर दिया पहली आवाज हमारे सरकार कह रहे थे ये लोग पागल नहीं तो क्या है कि फरके अफ्लास और मिटा कर निजाम फित्रत से लड़ रहे है निजाम दौलत खुदा की नेमत हर एक रिवायत से लड़ रहे है हर एक सुदाकत से लड़ रहे है मशीयतِ حق से हो के गाफिल खुद अपनी फिस्मत से लड़ रहे हैं हमारी सरकार कह रहे थे अगर सभी मालदार होते हमारी सरकार कह रहे थे अगर सभी मालदार होते तो फिर जलील और हकीर पेशे हर एक को नागवार होते अगर सभी मालदार होते तो फिर जलील और हकीर पेशे हर एक को नागवार होते ना कारखानों में काम होता ना लोग मसरूफे कार होते अगर सभी मालदार होते तो मस्जितों मंदिरों कलीसा में कौन संवत गरी दिखाता हमारे राजों और शाहों की अजमते कौन फिर जगाता हसीन ताज और जलील एहराम धाल कर कौन दाथ पाता कहूं कौन दाथ पाता दूसरी आवाज तुम अपने सरकार से ये कहना ये लोग पागल नहीं हुए हैं ये लोग सब कुछ समझ रहे हैं ये लोग सब कुछ समझ चुके हैं ये जरदरू नाजवान फनकार जिनकी रगरग में वलवले हैं ये जिनको तुम ने कुछल दिया है ये जिनने जीने के होसले हैं दिया है फाकों ने जन्म जिनको जो भूब की गोद में पले हैं ये लोग पागल नहीं हुए हैं ये लोग पागल नहीं हुए हैं तुम्हा सरकार कह रहे थे ये लोग पागल नहीं तो क्या है सुनो ये लोग जम्हूर की सदा है ये लोग जम्हूर की सदा है ये लोग दुनिया के रहनुमा है ये लोग पागल नहीं हुए है ये लोग पागल नहीं हुए है बहुत हुए बहुत हुए